नमस्कार दर्शकों, मैं हूं भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आप देख रहे हैं यूट्यूब का कानूनीज्ञान चैनल। दर्शकों, आज का जो सवाल है वह है कि सौतेले भाई की संपत्ति का विवाद होने पर सौतेले भाई की संपत्ति जो है किसे मिलेगी। तो दर्शकों, इस ग्राफ के माध्यम से आज हम इस वीडियो में ये सारे प्रश्न के उत्तर समझने वाले हैं। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल और आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दर्शकों, यहाँ पर एक जो सवाल पूछा है, बड़ा अच्छा सवाल पूछा है इन दर्शक ने कि सर, सौतेले अनमेरिड भाई की पैतृक संपत्ति एक्सपायर होने के बाद सौतेली माँ को हो जाती है, तो सौतेली माँ के मरने के बाद हम तीन भाइयों को मिलेगी या नहीं। तो देखिए, बड़ा अच्छा प्रश्न है। यहाँ पर इनका कुल मिलाकर ये पूछना है कि सर, सौतेले अनमेरिड भाई मतलब जो अविवाहित है, जिस भाई का विवाह नहीं हुआ है और सौतेला भाई है और उसके नाम पर एक पैतृक संपत्ति है, जब यह सौतेला भाई जो है यह एक्सपायर हो जाता है अर्थात मर जाता है, तो उसकी जो संपत्ति है वह सौतेली माँ को चली जाती है, ठीक है, उसके नाम पर हो जाती है सौतेली माँ के। तो क्या सौतेली माँ के मरने के बाद वह संपत्ति जो है इन तीनों भाई को प्राप्त होगी या नहीं? तो इस तरह का सवाल इन्होंने पूछा है। तो आइए इस सवाल को हम एक ग्राफ के माध्यम से समझ लेते हैं। सबसे पहले हम इस बात को समझ लेते हैं कि इस ग्राफ में जो ये सारे लोग बताए हुए हैं, इसके अंदर ये जितने भी लोग बताए हैं ये सारे लोग काल्पनिक है, ठीक है ना। इस बात को आप समझ लें कि ये सब लोग जो है ये क्या है, काल्पनिक है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि ये एक व्यक्ति है रमेश, और इसी का यह सवाल था, उदाहरण के लिए इसी का यह सवाल था कि इनका एक सौतेला भाई है। सौतेला भाई से मतलब है कि ये इनके पिताजी का नाम रामलाल है और इनकी माताजी जो है रामकली है, ठीक है। रामलाल जी जो है इनका विवाह होता है रामकली से, ठीक है। किससे होता है? रामलाल जो है, इस रामलाल का विवाह होता है रामकली से, ठीक है। ये पति पत्नी है। अब इन दोनों से तीन संतानें उत्पन्न होती है। कितनी संतानें उत्पन्न होती है? तीन संतानें होती है। एक, ये एक है, ये दो है और ये तीन है, ठीक है। रामलाल और रामकली बाई से तीन संतानें उत्पन्न होती है। अब क्या होता है कि मान लिया जाए कि रामकली बाई जो है इनकी मृत्यु हो जाती है। क्या होता है? मृत्यु हो जाती है, इनकी मृत्यु हो जाती है, है ना, इनकी मृत्यु हो गई। अब इनकी मृत्यु होने के बाद में क्या होगा कि ये रामलाल जो है ये किससे शादी कर लेंगे? रूपवती बाई से। ये भी काल्पनिक नाम है, ये ही रामलाल है, ये ही रामलाल जो है ये, ठीक है ना, ये रामलाल जो है ये ये पत्नी मृत्यु होने से ये शादी कर लेंगे किससे? रूपवती बाई से, ठीक है, रूपवती से ये शादी कर लेंगे। अब रूपवती से शादी करने के बाद में इनको एक और संतान उत्पन्न होगी जिसका नाम है दीपेश, ठीक है। अब रामलाल और रामकली बाई से तीन संतानें उत्पन्न हुई थी, रमेश, सुरेश और महेश, ठीक है। और जब रामकली बाई की मृत्यु हो गई तो इसके बाद में रामलाल ने जो है, इस रामलाल ने जो है रूपवती बाई से विवाह कर लिया और विवाह करने के बाद में इनको एक पुत्र हुआ जिसका नाम है दीपेश। अब ये दीपेश और ये सुरेश, ठीक है ना, ये क्या हुए? दीपेश, सुरेश, रमेश, ठीक है, ये रमेश, ये सुरेश और ये महेश, ठीक है। इन तीनों का जो है इस दीपेश से क्या है? सौतेले भाई का रिश्ता है। क्या है? सौतेले भाई का रिश्ता है। गांव की भाषा में जो हम कहते हैं, क्या कहते हैं? सौतेला भाई, ठीक है ना, ये सौतेला भाई है ना, सौतेला भाई है कौन? दीपेश। और ये दीपेश के लिए सौतेले भाई। अब जो मुख्य जो प्रश्न था उस प्रश्न को एक बार और हम दोहरा लेते हैं। अब ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी। अब दीपेश जो है यह जो है अविवाहित है। क्या है ये? अविवाहित है, ठीक है, अविवाहित है, अनमेरिड है ना, अविवाहित है, ठीक है, ये है अविवाहित है। दीपेश जो है ये अविवाहित है। अब ये अविवाहित होने के कारण इसको कोई संतान भी नहीं है। जब अविवाहित व्यक्ति है तो इसको कोई संतान भी नहीं होगी। अब ऐसी स्थिति में जब दीपेश जो है इसकी मृत्यु हो जाती है, क्या होगा? मृत्यु हो जाती है ना। तो दीपेश की जब मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में इसका विवाह नहीं हुआ, कोई पुत्र पुत्री नहीं है, और जब विवाह नहीं हुआ तो पुत्र पुत्री भी नहीं है, स्वाभाविक है। तो ऐसी स्थिति में इसकी जो प्रॉपर्टी रहेगी वो किसको जाएगी? सबसे पहले तो जाएगी किसको? इसकी माँ को, ठीक है, माता और पिता दोनों को जानी चाहिए। सबसे पहले जो हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम है वो ये कहता है कि यदि इधर नी, नीचे कोई संतान नहीं है, इसके कोई भाई नहीं है, कोई बहन नहीं है, तो ये सीधी, और पुत्र पुत्री नहीं है, पत्नी नहीं है, तो ये सीधी प्रॉपर्टी जो है किसको जाएगी? माता और पिता को। अब ये पिता जो है रामलाल जी है, ठीक है ना, ये कौन है? ये फादर है, मतलब पिताजी है, और रूपवती बाई जो है ये मदर है, है ना। तो ये इन दोनों को चली जाएगी। अब मान लिया जाए उदाहरण के रूप में, रूप में कि यदि जब दीपेश की मृत्यु होती है तो उस समय यदि दीपेश के आ, पिता जो है वह जीवित नहीं है, ठीक है, ये रामलाल जी जो है ये जीवित नहीं है, लेकिन रूपवती बाई जो है ये अगर जीवित है तो सीधी प्रॉपर्टी किसको जाएगी? रूपवती बाई को जाएगी। अब रूपवती बाई को जब ये प्रॉपर्टी दीपेश की जो है ये प्रॉपर्टी रूपवती बाई को जाएगी, तो यदि रूपवती बाई जो है इसके अन्य कोई संतान नहीं है, ठीक है ना। और दूसरी बात यह है कि ये प्रॉपर्टी जो है दीपेश के पास में जो प्रॉपर्टी है ये क्या है? दीपेश की पैतृक संपत्ति है। दीपक की पैतृक संपत्ति से मतलब होता है कि ये रामलाल जी के पिताजी की भी हो सकती है या दादाजी की भी हो सकती है, दीपेश के दादाजी की या रामलाल जी के दादाजी की हो सकती है। तो इसका मतलब ये है कि यह प्रॉपर्टी जो है यह किसकी है? महेश, सुरेश और रमेश के दादाजी की, ठीक है ना। दीपेश के दादाजी की अगर प्रॉपर्टी है तो दीप, दीपेश के, महेश के, सुरेश के और रमेश के जो दादा है वो कौन होंगे? रामलाल जी के पिताजी। और रामलाल जी कौन है? इन चारों के पिता है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि दीपेश की मृत्यु के बाद में ये प्रॉपर्टी जो है सबसे पहले किसको जाएगी? रूपवती बाई को जाएगी। लेकिन यदि रूपवती बाई जो है यह भी आ, दुनिया को छोड़कर चली जाती है, अर्थात यह भी संसार को छोड़ देती है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि ये प्रॉपर्टी जो है यह दीपेश के पिता जो है, है ना, दीपेश के पिता जो है इनके जो वारिस है उनको जाएगी। अब दीपेश के पिता के वारिस जो है वो कौन होंगे? दीपेश के पिता के वारिस मतलब ये रामलाल जी के पुत्र, ठीक है ना, रामलाल जी के पुत्र जो है रमेश, सुरेश और महेश होंगे ना। तो ऐसी स्थिति में जब रूपवती बाई जो है संसार को छोड़ के चली जाएगी तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि ये दीपेश की प्रॉपर्टी है ये महेश को, सुरेश को और रमेश को चली जाएगी। तो दर्शकों, मैं विश्वास रखता हूँ कि आज का सवाल जो है आपको समझ में आ गया होगा और इस सवाल का उत्तर जो है वो भी आपको समझ में आ गया होगा। तो यदि आपको और कोई प्रश्न आपके दिमाग में उत्पन्न होता है या आपको ऐसा लगता है कि आप कहीं कन्फ्यूज़न है आपको, तो आप कमेंट कर अपना सवाल पूछ सकते हैं। इसके अलावा भी आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।